अस्सलाम वालेकुम and welcome to TestPoint Official. Dear viewers, इस वीडियो लेक्चर में हम एफआईए की तैयारी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि तैयारी कैसे करें और कहां से करें। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ भी अवेलेबल है। आखिर तक वीडियो लाजमी देखें, यकीनन आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, in Hajj touching the black stone is called. हज में जो टच करते हैं ब्लैक स्टोन को, तो इसको, इस अमल को कहा जाता है इस्तिलाम। इस्तिलाम कहा जाता है ब्लैक स्टोन को टच करने को, यानी कि जिसे हम हजर असवद भी कहते हैं। इसको छूना, इससे बूसा लेना, ये अमल कहलाता है इस्तिलाम। और इसके साथ साथ travelling seven times between Mount Safa and Mount Marwa is called Sa'i, यानी कि जो, जो माउंट सफ़ा, सफ़ा और मरवा के दरमियान हाजी साहिबान जो सात चक्कर लगाते हैं, इस अमल को कहा जाता है सई, इसको कहा जाता है सही, सही। जबकि stoning the devil is called Rami, यानी कि जो शैतान को जो कंकर मारते हैं, जो पत्थर मारते हैं, इस अमल को कहा जाता है रमी। और जो सात चक्कर लगाते हैं इसको कहा जाता है सई। और जो ब्लैक स्टोन को टच करते हैं इस अमल को कहा जाता है इस्तिलाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of खुदा की बस्ती। खुदा की बस्ती एक नावल था जिसको लिखा था शौकत सिद्दीकी ने। ये आप देख सकते हैं कि शौकत सिद्दीकी लिखा हुआ है। ये एक नावल था खुदा की बस्ती, और ये नावल को, इस नावल को पब्लिश किया गया था 1957 को। 1957 को इस नावल को पब्लिश किया गया था, जिसका नाम था खुदा की बस्ती, और इसके जो आथर थे वो थे शौकत सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इसमें आप ही का फ़ायदा है, because इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस हम डेली बेसिस पर बनाते रहते हैं। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वो है, Pakistan purchase Gwadar port from which country. So Pakistan ने ग्वादर को ओमान से ख़रीदा था, और पाकिस्तान ने ग्वादर को ख़रीदा था ओमान से, और ग्वादर जो है ऑफिशियली पाकिस्तान का हिस्सा बना था 8 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को। और जो ग्वादर है ये पोर्ट सिटी है बलूचिस्तान में, और सी पैक का काम भी यहाँ हो रहा है। ये एक इम्पोर्टेंट सिटी है बलूचिस्तान का। Benazir Bhutto was assassinated on, अगर हम असासिनेट वर्ड की बात हो, करें तो इसका मतलब होता है कत्ल करना, लेकिन पॉलिटिकल रीजंस पर कत्ल करना, kill someone for political reasons, तो ये असासिनेट यहाँ यूज़ करते हैं। सो बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया था 27 दिसंबर 2007 को, और ये पाकिस्तान की पहली फ़ीमेल प्राइम मिनिस्टर थी। और इनके अलावा ये ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जो कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर गुजरे हैं, उनकी ये बेटी थी। और इसके अलावा ये कराची में उन्नीस सौ तिरपन में पैदा हुई और 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी में इनको शहीद किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Russia attacked Crimean Peninsula in the year. अगर हम बात करें रशिया की तो रशिया ने क्राइमिया पर 2014 में अटैक किया था। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये अटैक हुआ था 28 फरवरी 2014 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है Allama Iqbal was born on. ये दो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं। एक तो कब पैदा हुए, 9 नवंबर 1977 को पैदा हुए, जबकि 21 अप्रैल 1938 को लाहौर में इंतकाल कर गए। ये दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं अल्लामा इकबाल के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है What is the capital of Jordan. अगर हम जॉर्डन की बात करें तो अमान इसका कैपिटल है और जॉर्डन मिडल ईस्ट का एक कंट्री है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उस पर जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि पूरी वीडियो देखने के बाद नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें सो that आपको मालूम हो जाए कि अभी आपने जो वीडियो देखी इससे कितने सवालात आपको याद हो गए हैं। अपना टेस्ट देखकर चेक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है Which ocean touches the boundary of Armenia. अगर हम आर्मेनिया की बात करें, जो भी ऑप्शंस दिए गए थे PastPapers में उसका था none of these, because Armenia एक ऐसा कंट्री है, लैंडलॉक कंट्री है वेस्टर्न एशिया में, वेस्टर्न एशिया का एक कंट्री है आर्मेनिया। तो इसका जो चारों तरफ से है कोई भी ओशन, कोई भी बहर इससे टच नहीं करता, तो इसीलिए ये एक लैंडलॉक्ड कंट्री है। लैंडलॉक्ड का मतलब होता है surrounded by land not water, जो चारों तरफ से ज़मीन से घिरा हो उसे हम कहते हैं लैंडलॉक्ड। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वो है instrument, instrument used for measuring the purity of milk is called. So वो, वो आला, वो इंस्ट्रूमेंट जो हम, अ, दूध के लिए यूज़ करते हैं, दूध को, दूध की खाल, खालिसपन को देखने के लिए, तो इसको कहा जाता है लैक्टोमीटर। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Which of the following country has three capitals. Which of the following country has three capitals. If we talk about South Africa, South Africa is a country which has three capitals. इसके तीन कैपिटल्स हैं, एक तो है प्रिटोरिया, दूसरा है ब्लोमफोंटीन और तीसरा है केप टाउन। ये साउथ अफ्रीका वही कंट्री है जिसके, अ, अ, जो, अ, नेल्सन मंडेला प्रेसिडेंट बने थे, फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट बने थे 1994 से लेकर 1993। तो नेल्सन मंडेला का ताल्लुक भी साउथ अफ्रीका से था। नेक्स्ट क्वेश्चन है which in which year Hillary Clinton contested presidential elections. So Hillary Clinton की बात करें तो ये हिलरी क्लिंटन की पिक्चर है और ये 2016 में ये इन्होंने कंटेस्ट किया था, यानी कि मुकाबला किया था प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में के लिए दो, यूएसए में, और 2016 में इन्होंने मुकाबला किया था डोनाल्ड ट्रंप से, लेकिन ये हिलरी क्लिंटन हार गई थी और ये जो डोनाल्ड ट्रंप हैं ये जीत गए थे। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है What is meant by defer. अगर हम डेफर की बात करें, डी ई एफ ई आर, इसका मतलब होता है पोस्टपोन करना या पुट ऑफ करना, यानी कि मनसूख कर देना। सो इसका जो करेक्ट सिनोनियम है वो है पोस्टपोन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Hazrat Ali martyred at the age of age of sixty. If we talk about Hazrat Ali रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, he was martyred at the age of sixty. साठ बरस की उम्र में उनको शहीद किया गया था और 21 रमज़ान को इनका शहादत का दिन ऑब्ज़र्व किया जाता है और इनका जो मज़ार मुबारक है वो है नजफ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the currency of Sri Lanka. Sri Lanka की अगर हम बात करें तो श्रीलंका एक एशिया का कंट्री है और इसके साथ साथ श्रीलंका के जो कैपिटल्स हैं वो दो हैं और इसका जो करेंसी है वो है Sri Lankan rupee. Sri Lankan rupee is the currency of Sri Lanka. आपसे ये क्वेश्चन है कि who is the current prime minister of Sri Lanka. Sri Lanka के प्राइम मिनिस्टर का नाम मुझे आप बताएं कमेंट सेक्शन में। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है पीटीआई वाज फाउंडेड इन। अगर हम पीटीआई की बात करें तो PTI stands for Pakistan Tehreek Insaf and it was founded in 1996। 1996 में इसको बनाया गया था और इसके जो लीडर हैं वो हैं प्राइम मिनिस्टर जो थे, जो हैं अभी करंट के, और इनको पीटीआई को बनाया गया था, इसकी बुनियाद रखी गई थी 25 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे को छियानवे को और इसका जो हेडक्वार्टर है वो इस्लामाबाद में है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which was the first public airline of Pakistan. Pakistan का जो पहला पब्लिक एयरलाइन था वो था Orient airline. Orient airline was the first public airline of Pakistan और इसको इसका आगाज़ हुआ था 29 अक्टूबर 1946 से ओरिएंट ओरिएंट एयरलाइन या ओरिएंट एयरवेज़ के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which is the last country got independence from Serbia in February 2008। अगर हम बात करें कोसोवो को, कोसोवो की, कोसोवो एक ऐसा कंट्री है जिसने आखिर में आज़ादी हासिल की थी सर्बिया से। तो ये कोसोवो का जो है ये इसकी मैप है और ये यूरोप का कंट्री है और इसकी जो करेंसी है वो है यूरो और इसका जो कैपिटल है आप ये देख सकते हैं, Pristina is the capital of Kosovo. इसने 2008 में, फरवरी 2008 में सर्बिया से आज़ादी हासिल की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what means by commuter. Commuter का मतलब होता है a person who travels regularly, यानी कि ऐसा शख्स जो डेली पैदल सफ़र करे तो उसे हम कम्यूटर कहते हैं। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, N O C stands for. अगर हम एन ओ सी की बात करें तो एन ओ सी का फुल फॉर्म होता है no objection certificate. No objection certificate ये एक किस्म का सर्टिफिकेट होता है, एक लीगल डॉक्यूमेंट होता है और इसका यही मतलब होता है कि हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। अगर ये काम होने जा रहा है या, या फिर ये काम हो चुका है तो हमें इस पर कोई ऑब्जेक्शन या फिर कोई एतराज़, कोई इनकार हमें नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the full form of ROM, R O M. और ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं कंप्यूटर के लिए। एक तो है आर ओ एम जिसका फुल फॉर्म है रीड एक्सेस मेमोरी, और दूसरा होता है आर ओ एम जिसका फुल फॉर्म है रीड ओनली मेमोरी। ये दो इंपॉर्टेंट जो है एब्रीवेशंस हैं जिनके बारे में एग्ज़ाम में पूछा जाता है। अगर हम रीड ओनली मेमोरी की बात करें तो ये एक किस्म का नॉन वोलेटाइल मेमोरी है जिसको कंप्यूटर में यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in a code 5481831 is coded as 63922, what will be the code for 86274 in that language? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 95365। डियर व्यूअर्स, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ फ्री में दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, जहां आप इसको फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ साथ हर पेपर में आने वाले करंट अफेयर्स इंग्लिश के रिलेटेड एमसीक्यूज हासिल करने के लिए गूगल पर TestPoint.pk विजिट करें। बहुत ही अच्छी वेबसाइट है यहाँ, यहाँ आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से हो सकती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो शेयर ज़रूर करें। Your feedback, suggestion and comments are always welcome. Thanks for watching and Allah Hafiz.